हेलो फ्रेंड्स रादे रादे मैं हूँ प्रियंका और मेरे चैनल पे आप सब का स्वागत है सो फ्रेंड्स अगर आप विरिंदवन धाम जा रहे हैं और आपको ये नहीं पता कि कौन से पर्मुक मंदिर हैं जहां आपको जरूर जाना चाहिए तो ये वीडियो आपके लिए है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको व्रिंदावन धाम के 10 परमुक मंदिरों के बारे में बताने वाली हूँ वैसे तो कहा जाता है कि व्रिंदावन में 5000 से भी जादा मंदिर है लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको व्रिंदावन के 10 फेमस मंदिरों के बारे में बताऊंगी So friends, व्रिंदावन धा में जादतर मंदिर दुपैर 12 बजे से 4 बजे तक बन रहते हैं So friends, शुरवात करते हैं नमबर 1 से और सबसे पहले बात करते हैं बांके बिहारी मंदिर के बारे में और शिरी बांके बिहारी मंदिर की स्थापना स्वामी हरिदाश जी ने की थी और इस मंदिर में आपको हमेशा भीड देखने को मिलेगी और friends, व्रिंदावन के 10 परमुक मंदिरों में ये सबसे ज़ादा फेमस मंदिर है So friends, दूसरे नमबर पे बात करते हैं रादावललब जी के बारे में रादावललब दर्शन दुडलब कहा जाता है कि जिन भक्तों पे किर्पा होती है उनी भक्तों को रादावललब जी के दर्शन होते हैं और यह मंदिर शिरी हरिवन्ष महापर्बु ने स्तापित किया था और रादावललब मंदिर शिरी बांके बिहारी जी के मंदिर के बिलकुल नजदीक है और यह वही मंदिर है जहाँ पे श्रीकिष्ण रादा मही हो जाते हैं श्रीकिष्ण में रादा और रादा में श्रीकिष्ण नजर आते हैं सो फ्रेंट्स अब हम बात करेंगे अपने तीसरे पर्मुक मंदिर के बारे में जो की है निदिवन दोस्तों निदिवन वह स्थान है जहां पे हर एक टूरिस्ट दर्शन करने जरूर आते हैं दोस्तों निदिवन एक आलोकिक और पवित्र स्थान है कहते हैं कि आज भी अर्धरातरी के बाद भगवान श्रीकृष्ण और राधरानीजे यहां पे रास रचाते हैं और बाद में निदिवन परिसर में स्तापित रंग महल में विश्राम भी करते हैं। दोस्तों आपको पता होगा कि यहाँ पे रात में परवेश करना वर्जित है और यहाँ पे आप 16108 तुलसी के विरक्षों को देख सकते हैं। यही विरक्षरात को 16108 गोपियां बनकर श्रीकृष्ण के साथ रास रचाती हैं। और फ्रेंट्स यह भी मानता है कि आज भी श्रीकृष्ण इनी डालियों पर बैट कर मुल्ली बजाते हैं। और फ्रेंट्स जब भी वरिंदावन आए तो निदिवन जरूर आए। सो फ्रेंट्स चौथे नमबर पे हम बात करेंगे मा वैशनो देवी धाम के बारे में। और ये मंदिर भी वरिंदावन के बहुत ही फेमस मंदिरों में से एक है। और इस मंदिर में उपस्तित मा वैशनो देवी की 141 फीट उची पर्तिमा आपको कई किलोमिटर दूर से ही नजर आ जाती है। और इस मंदिर की सबसे खास बात यह है कि जम्मू में जो मा वैशनो देवी का मंदिर है यह मंदिर भी उसी मंदिर की तरह बनाया गया है। दोस्तों आप इस मंदिर की भव्यता और सुन्दर्ता को देखकर दंग रह जाएंगे बहुती जादा खूपसूर्ती के साथ इस मंदिर को सजाया और बनाया गया है तो दोस्तों जब भी आप विरिंदावन धाम आए मा वैशनो देवी के मंदिर जरूर आए और इस मंदिर को मिस ना करें प्रेम मंदिर का निर्माण श्री किर्पालू महारास द्वारा कराया गया है प्रेम मंदिर इतना विशाल इतना सुन्दर है कि देख कर आप मंत्रमुग्द हो जाएंगे इस मंदिर में शरी रादा किर्ष्ण भगवान की मनोहर ज्छाक्यां है और इसका नाइट वीव बहुत सुन्दर है रात में यह मंदिर बहुत सुन्दर लगता है और हर 30 सेकंड में इसका कलर चेंज होता है So friends, शाम को यह मंदिर आपको बहुत सुंदर लगेगा क्योंकि लाइट्स में तो यह मंदिर बहुत सुंदर लगता है और यहाँ पर जांकियों के सासथ आपको कई तरह की लीलाएं भी देखने को मिल जाएंगी चलिए दोस्तो अब हम लोग बात करते हैं अपने छटे मंदिर के बारे में six नंबर पे हम बात करेंगे सकॉन टेंपल के बारे में यह मंदिर भी वृंदावन की खूपसूरत मंदिरों में शामिल है और इस मंदिर को सकॉन सोसाइटी के द्वारा बनाया गया है श्री श्री पर्भुपाजी द्वारा स्कॉन सोसाइटी की स्तापना की गई थी जो की पूरे संसार को भगवान श्री कृष्ण की भक्ती और भगवत गीता से जोड रही है दोस्तो यह मंदिर बहुत ही खूपसरा शैली में बना हुआ है और यहाँ पर आपको बहुत से विदेशी भक्त देखने को मिलेंगे जो हरे किष्णा हरे रामा की धुन पर गाते नाचते और गुनगनाते मिलेंगे सो फ्रेंट्स जब भी आप वरिंदा बनाए तो यहाँ पर जरूर आए यहाँ पर आपको बहुत ही ज़ादा शान्ती और सुकून मिलेगा साथवे नंबर पे हम लोग बात करेंगे केशी घाट के बारे में दोस्तों कहा जाता है कि यह वही स्तान है जहाँ पे भगवान श्री किश्र ने राक्षस केशी को मार कर यमना नदी में सनान किया था बनी हुई है और यहाँ पे हर शाम आरती भी होती है तो जब भी आप व्रिंदा बनाए तो यमना नदी के दर्शन जरूर करें दोस्तों आठवे नंबर पे हम बात करेंगे श्री प्रियकांत जू मंदिर के बारे में जिसे लोटस टेंपल भी कहा जाता है और प्रियकांत जू मंदिर शिरी राधारानी और भगवांश्री कर्शन जी को समर्पित हैं और इस मंदिर का नाम प्रिया, शिरी रादा रानी राधा रमन मंदिर जो की भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है जिसका अर्थ है राधा को पसंद करने वाला और राधा रमन मंदिर वरिंदावन में सबसे आधूनिक हिंदू मंदिरों में से एक है दोस्तों दस्वे नंबर पे हम बात करेंगे श्री रंगनाजी मंदिर के बारे में जिसे रंगमेहल भी कहा जाता है और यह वरिंदावन के सबसे परमुक और बड़े मंदिरों में से एक है और इस मंदिर का निर्माण 1851 में हुआ था और यह मंदिर दक्षिन भाराश शैली में बना हुआ है दोस्तों इस मंदिर में 60 फेट लंबा पीतल का खंबा स्थापित है जो सोने की तरह परतीत होता है सो दोस्तों यह थे वरिंदावन के टॉप 10 फेमस मंदिर I hope आपको वीडियो पसंद आई हो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो के साथ बाई बाई